नमस्कार साथियों, मैं हूं अविनाश शर्मा, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel positive builders में। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे concrete की रेशियो के बारे में। देखिए, जब भी आप अपना घर बनाते हैं या फिर घर बनाने की सोच रहे हैं तो आपको इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना है। concrete ग्रेड और concrete ratio के बारे में ज़रूर जानना है। आज इस वीडियो में concrete ग्रेड के बारे में और मिनिमम concrete ग्रेड आपके कंस्ट्रक्शन में, आपके घर में, आपकी बिल्डिंग में जो है वो क्या होना चाहिए उसके बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी। वीडियो पर आपको अंत तक बने रहना है ताकि आपका घर भी मजबूत व सुरक्षित बन सके। concrete ग्रेड और मिनिमम concrete ग्रेड के बारे में जानकारी हमें इंडियन स्टैंडर्ड कोड से मिलती है। इंडियन स्टैंडर्ड कोड के अनुसार जब भी हम RCC स्ट्रक्चर की concrete कास्टिंग करते हैं तो RCC स्ट्रक्चर में मिनिमम जो ग्रेड है वो concrete का होना चाहिए एक अनुपात डेढ़ अनुपात तीन, जिसमें एक बैग जो है वो सीमेंट का होगा, डेढ़ बैग जो है उसमें sand के होंगे और तीन बैग जो है उसमें एग्रीगेट के होंगे। तो जब भी आप जो है वो RCC स्ट्रक्चर की concrete कास्टिंग करते हैं तो आपको मिनिमम जो ग्रेड रखना है, मिनिमम concrete की रेशियो एक अनुपात डेढ़ अनुपात तीन होनी चाहिए। इस बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है। इसी के साथ ये जान लीजिए कि RCC स्ट्रक्चर क्या होता है और पीसीसी स्ट्रक्चर क्या होता है। जिस concrete मेंबर में या फिर जिस स्ट्रक्चर में RCC रीइंफोर्समेंट का इस्तेमाल किया जाता है, स्टील या फिर सरिया जो है वो प्रोवाइड किया जाता है, उस तरह के स्ट्रक्चर को हम RCC स्ट्रक्चर कहते हैं। अगर पीसीसी की बात करें तो पीसीसी में प्लेन सीमेंट concrete होगा, क्योंकि उसमें हम रीइंफोर्समेंट या फिर सरिया प्रोवाइड नहीं करते। इस तरह के स्ट्रक्चर को हम पीसीसी स्ट्रक्चर कहते हैं। तो जब भी आप रीइंफोर्समेंट स्ट्रक्चर RCC स्ट्रक्चर का जो है वो कंस्ट्रक्शन करेंगे, उसमें concrete की कास्टिंग करेंगे, तो आपको मिनिमम concrete ग्रेड जो है वो एक अनुपात डेढ़ अनुपात तीन रखना है। आप एक दो चार या फिर इससे कम की concrete ग्रेड रेशियो का इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर आप ऐसा करते हैं तो भविष्य में आपके घर में सीलन जैसी समस्याएं, क्रैक जैसी समस्या आ सकती हैं। बहुत सारे सब्सक्राइबर ने हमें कमेंट्स किए हैं कि उनके कॉन्ट्रैक्टर ने एक दो चार की रेशियो इस्तेमाल की है। तो देखिए, अब जो हो चुका है उसे ठीक करना इम्पॉसिबल है। उस स्ट्रक्चर की केयर कीजिए। ऐसा नहीं है कि वो एकदम से कोलैप्स हो जाएगा, लेकिन स्ट्रेंथ के मामले में कहीं ना कहीं उसमें कम मजबूती होगी। अगर आप जो है वो एक अनुपात डेढ़ अनुपात तीन की रेशियो का इस्तेमाल करते तो ज़्यादा स्ट्रेंथ जो है वो मिलती। तो अब जो है नेक्स्ट टाइम आप जिस भी तरह की कंस्ट्रक्शन करें, अगर RCC स्ट्रक्चर होगा तो उसमें एक अनुपात डेढ़ अनुपात तीन की रेशियो का इस्तेमाल ज़रूर करें। घर बनाते समय टेक्निकल पर्सन की सलाह ज़रूर लें और सही तरीके से काम करवाएं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।